नमस्कार, मैं आपका होस्ट और दोस्त Sunil Sharma, legal shots with MahaSeWA expert का मैं स्वागत करता हूं। संदीप कनगुटकर साहब architect हैं, वन स्टाफ पीएमसी के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, हमारे साथ मौजूद हैं एज ए एक्सपर्ट। तो हम आज इस legal shot with MahaSeWA expert में जानेंगे कि रीडेवलपमेंट में जब कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी रीडेवलपमेंट में जाती है तो उस वक्त एक तो डेवलपमेंट एग्रीमेंट होता है बिल्डर के साथ में, और 79 ए गाइडलाइन है, क्या होता है और डेवलपमेंट एग्रीमेंट कितना महत्वपूर्ण है,
बराबर। 79 ए गाइडलाइंस नया नहीं है, बहुत पुराना गाइडलाइंस है, क्योंकि बहुत पहले क्या होता था, सोसाइटी जो रीडेवलपमेंट करती थी तो उसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं थी, कोई भी आदमी किसी भी डेवलपर को लाता था तो इसकी वजह से बहुत से प्रोजेक्ट्स में रुकावट आ जाती थी। तो गवर्नमेंट ने ये सब रुकावट निकालने के लिए एक गाइडलाइंस फॉलो की, उसका 79 ए अंडर सेक्शन जो है MMC act, Maharashtra cooperative societies act में उसका, आ, प्रावधान किया है। उसके थ्रू ये जो गाइडलाइंस अगर आप कोई भी सोसाइटी फॉलो करती है तो डेफिनेटली उसका जो रीडेवलपमेंट का प्रोसेस है वो अच्छी तरह से हो सकता है। तो सोसाइटी से मेरी रिक्वेस्ट है, you try to follow the 79 A as much as as possible. That is the my advice on this occasion.
मतलब बड़ा महत्वपूर्ण है।
बहुत महत्वपूर्ण, हाँ,
79 ए ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता को दर्शाता है, और DA डेवलपमेंट एग्रीमेंट जो बिल्डर के साथ होता है वो क्या है और कितना महत्वपूर्ण होता है लोगों के लिए।
यस। हम्म। देखिए, डेवलपमेंट एग्रीमेंट भी बहुत मायने रखता है, क्योंकि इसमें आप आपके राइट एक थर्ड पार्टी को देते हैं। जब आपके राइट दूसरे पार्टी को ट्रांसफ़र होते हैं तो आप अगर वो आदमी या वो डेवलपर कुछ वजह से परफॉर्मेंस नहीं देता है तो आप वापस सिंपल वे से नहीं ले सकते हैं। उसके लिए आपको कोर्ट जाना पड़ेगा, आपको टाइम देना पड़ेगा, आपको बहुत नुकसान हो सकता है। इसके लिए डेवलपमेंट एग्रीमेंट आपको बहुत सोच समझ के और अच्छा प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कंसल्टेंट जिसमें लीगल भी टीम रहेगी, वो सब रहते हुए आपको वो अच्छी तरह से डेवलपमेंट एग्रीमेंट को फॉर्मेट करना पड़ेगा।
यस संदीप जी धन्यवाद। और मैं आप सभी जो यदि हाउसिंग सोसाइटी रीडेवलपमेंट में जाना चाहती है, जिनको फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनाना, जिनको पीएमसी अपॉइंट करना है, तमाम जो 79 ए या DA वगैरह के बारे में जानकारी लेना है, आगे गो अहेड करना है रीडेवलपमेंट के लिए, सेल्फ रीडेवलपमेंट के लिए, तो संदीप जी, संदीप कनगुटकर architect से संपर्क कर सकते हैं। और मैं चाहूँगा अपने मोबाइल पे भी कोई आपको मैसेज कर सके या व्हाट्सअप मैसेज कर सके ताकि आप एडवाइस कर सकें।
मेरा मोबाइल नंबर आप नोट डाउन कर लीजिए, nine seven six nine two three four three four five.
बिल्कुल दोस्तों, रीडेवलपमेंट, पीएमसी, DA, 79 ए, ये तमाम विषय को हम, अ, जानकारी देते रहेंगे, अवेयर करते रहेंगे legal shot with MahaSeWA expert के साथ में। तो ये हमारा एपिसोड कैसा लगा आप लाइक करें, इस वीडियो को सब्सक्राइब करें चैनल को, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि Legal Shots with MahaSeWA के जो एक्सपर्ट जानकारी दे रहे हैं महत्वपूर्ण, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। संदीप जी धन्यवाद, thank you very much.
Thank you.